हेलो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम लोग Electrolytic decomposition समझते हैं। Electrolytic decomposition को हम Electrolysis भी कहते हैं और Electric decomposition भी कहते हैं। ठीक है, यह एक टाइप ऑफ रिएक्शन है। यह reaction under the action of electric current के में होती है। जब किसी भी कंपाउंड में हम इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो क्या होती है, वो रिएक्टेंट ब्रेक करके टू और मोर सब्सटेंस फॉर्म करता है, किस पे, एनोड और कैथोड पे। ठीक है, तो इसका हम डेफिनेशन अगर लिखेंगे तो Electrolytic decomposition का रिएक्शन क्या होता होगा, और रिएक्शन इन विच और reactant break into two or more substance substances under the action of electric current. Okay, यह आपका Electrolytic decomposition कहलाया। ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। सबसे इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आपका Electrolysis ऑफ वाटर। ये एच टू ओ है, लिक्विड स्टेट में होती है। इसमें आपको क्या करना है, एक इलेक्ट्रिक करंट पास करना है। ठीक है, जब इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे तो यह वाटर टू आयंस में टूट जाएगा और फॉर्म करेगा hydrogen gas plus oxygen gas. इस तरह के आपको लेना है कंटेनर, एक में एनोड बनाना है और दूसरा आपका क्या हो गया, पॉजिटिव टर्मिनल। इस तरह के एनोड और कैथोड बनती है और ये आपका वाटर होता है। तो इस तरह का हाइड्रोजन गैस कहाँ पे जाके स्टोर हो जाएगा, कहाँ पे जाके फॉर्म करेगी, तो ये देखिए पॉजिटिव हाइड्रोजन पॉजिटिव होते ही है तो ये चला जाएगा कैथोड पे। ठीक है, और ऑक्सीजन गैस कहाँ ऑब्टेन होगा, होगा एनोड पे। बात समझ रहे हैं। एक और एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। हम मोल्टेन NaCl को लेते हैं और इसमें इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं। ठीक है, तो ये आपका एक सोडियम प्लस क्या बनेगा, क्लोरीन गैस। सोडियम और क्लोरीन गैस है, इसको बैलेंस कर लीजिए, टू टू लगा दीजिए यहाँ पे। तो इस तरह के सोडियम मेटल कहाँ बनेगा, ये बनेगा आपका कैथोड पे और ये आपका कहाँ बनेगा, एनोड पे।
ठीक है, तो ये हम एग्जाम्पल के थ्रू Electrolytic decomposition समझ गए। इस वीडियो के थ्रू आप इस रिएक्शन को समझ गए होंगे। और प्लीज़ हमारे चैनल पे नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.